अफ्यू एम मैस्ट टुटोरियल पे मैं अनिर मौर्या आप सभी का स्वागत करता हूँ फ्रेंट सीएसारे जून टूर्ट नाइटिन कुईशन नमर फॉर्टीवन डिफरेंशल एक्वेशन से रिलेटेटिव प्रॉलम्स है बहुत इंपोर्टेंट इन बेसिक कंसेप्ट बेस्ट प्रॉलम्स है आप इसको इजली कर पाएंगे सबका मैक्जिमम सही हो गया होगा मैं वीडियो में कहूंगा कि मेरे चैनल एम मैस्ट टूरियल का अंडर अब सब्लेबल है तो आप प्ले स्टोर से इसको डाउनलोड कर सकते हैं डिस्क्रेशन बाक्स में मैं लिंक दे दूंगा इससे मेरे वीडियो को आप डायकली देख पाएंगे और मेरे चैनल भी और अगर आप नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें जल्दी से लाइक और शेयर करें है आईए क्विश्चिन पर बात करते हैं हम सल्विशन की बात करें हम इसी है एकस स्क्वार य डबल डैस एक्स माइनस तू वाइफ ऑफ एक्स जिगल जिरो तो यह है यूलर लैंगरेंजियन का फार्मुला होता है जैसे इस तरह के क्विश्चिन को हम सॉल्व करने के इसे एनदर एकस स्क्वार य डबल डैस एक्स मैं पूट अप करना हूँ इस दी वन दी वन माइनस वन एंडिस इस वाई वाइज दी वन इस एक्वल टू और डी बाई दीजट है चुक्कि यहां पर और है ही नहीं यह अगर आपका यह होता दियो एक्स वाइडस एक्स तो पर चुक्कि वह वर्क आउट नहीं है तो सबसेचूट कर दीजिए सो दी वन माइनस वन और माइनस टू और यह आउट साइड कर देता हूँ दिस इस वाई आफ इक्वेशन जो हम फाइंड आउट करते हैं यह स्क्वार माइनस दी वन माइनस टू इक्वल टू जीरो तो दी वन प्लस वन उकल चू जीरो माइनस वन चू रूटस मिल गया है तो चुकि अब यह एं पूम्लिमेंटरी फंसरन राइए एड साइड में पां कर दीक्री तू जो हमारा ह해 जीरो है तो पां करदिकिवेट नहीं है मतला माइनस इसका स्लूशन हो जाएगा तो there is a y of x is equal to मैं c1 e power minus z c2 e power of 2z otherwise y of x is equal to c1 e power z ये रहा तो minus z 1 by x आजाएगा मतलब यहां पे 1 by x आजाएगा प्लस c2 x square अब apply the boundary condition करा कि y of 1 is 1 तो apply कर दीजे 1 यहां पे आजाएगा है मतलब c1 plus 4 sorry 4 c1 plus c2 is equal to 1 is 3 next करा y of 2 is equal to 1 y of 2 means here 1 यहां पे हो जाएगा आपका c1 by 2 plus 4 c2 is equal to 1 यह c1 plus 8 c2 is equal to 2 4 दोनों को subtract कर दीजे तो minus 7 c2 is equal to minus 1 c2 equal to 1 by 7 c2 1 by 7 है तो c1 कितना हो जाएगा यहां पे रख देंगे तो 1 minus 1 by 7 that is 6 by 7 तो work out जो मिला हमें तो y of x is equal to this c1 मतलब बस c1 this is 6 by 7 into 1 by x plus c2 is 1 by 7 और फिर x square और value किसके हमें find out करनी है यह भी ध्यान रखना है y of 3 की values हमें निकालनी है तो y of 3 6 by 7 into 1 by 3 plus 1 by 7 into 9 2 2 by 7 plus 9 by 7 this is 11 by 7 so that is your answer is 11 by 7 4th is correct तो यह basic था इस तरह से इसको करना so take care, thank you Jain झाल